Hello everyone, my name is Meet and you are watching Technical Government Job All Over India YouTube channel. आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। फाइनली एयरपोर्ट की तरफ से बिल्कुल नई वैकेंसीज का अभी अभी नोटिफिकेशन आया है, जहां पे आप ऑल इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं, मेल एंड फीमेल दोनों ही। आपको किस तरीके से इन वैकेंसीज में अप्लाई करना होगा, क्या क्या एलिजिबिलिटी मांगी गई है, सारी चीज़ों को डिटेल में कवर करने वाले हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे ये है कि आप ऑल इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं, मेल भी फीमेल भी, दोनों के लिए डिफरेंट डिफरेंट वैकेंसीज आउट हुई हैं अलग अलग क्वालिफिकेशन वाइज। इन वैकेंसीज में किसी तरीके के कोई आपको एग्जाम नहीं देना है, सीधा आपके यहाँ पे सिलेक्शन एंड ज्वाइनिंग होने वाली है। हम एक हर एक चीज़ को डिटेल में यहाँ कवर करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल अप्लाई कैसे करना है, वैकेंसी कौन कौन सी आउट हुई है, पोस्ट वाइज क्या एलिजिबिलिटी मांगी गई है, सिलेक्शन एंड ज्वाइनिंग आपकी कैसे इसमें होने वाली है, मेल की कौन सी वैकेंसी है, फीमेल कैंडिडेट है जो उनकी कौन सी वैकेंसी है, कैसे अप्लाई करना है, सारी चीज़ों को डिटेल में कवर करेंगे। आपने वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक जरूर देखना है, बिकॉज वीडियो का हर पार्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। देखिए, अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो, इसी तरीके से चाहते हो हर एक वैकेंसीज का नोटिफिकेशन, चाहे वो एयरपोर्ट से रिलेटेड हो, एसएससी, रेलवे, बैंक या किसी अदर डिपार्टमेंट की हो, प्राइवेट हो, गवर्नमेंट हो, उसकी इन्फॉर्मेशन आप सबसे पहले लेना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक करना, ताकि इसके बाद जो चैनल पे वीडियो आएगी उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाएगा। बाकी देखिए, इस अपडेट के अलावा बहुत सारे डिपार्टमेंट हैं जिनकी अलग-अलग वैकेंसीज आउट हो चुकी हैं। आपके क्वालिफिकेशन वाइज अलग है, आपकी लोकेशन वाइज अलग है। लोकेशन से मेरा मतलब आपकी जो भी लोकेशन है, ठीक है, नियर बाय, उससे रिलेटेड अलग वैकेंसीज आउट हो चुकी हैं, उसको आप चेक कर सकते हैं जो अलग-अलग वैकेंसीज आई हुई हैं। हमारी जो ऑफिशियल वेबसाइट www.kalori.com पर विजिट करके इन्फॉर्मेशन लेकर अप्लाई कर सकते हैं जो इसके अलावा वैकेंसीज आई है उसके लिए, ठीक है। हमारी जो ऑफिशियल साइट है ना, इसको इस तरीके से आप सीधा गूगल पे टाइप कर लेना, आपको पहली नंबर पे साइट मिल जाएगी। इस तरीके से जितनी भी लेटेस्ट वैकेंसी है आप उसको यहीं से चेक करके अपनी कैटेगरी वाइज यहाँ पे देखिए, गवर्नमेंट वैकेंसी अलग देख सकते हैं, प्राइवेट अलग। इधर ही आपको यहाँ पे देखिए सारी वैकेंसी जो है वो देखने को मिल जाती है। ये हमारा technical government job all over India का आपको यहीं पे कलोरी डॉट कॉम यहाँ पे लिखा हुआ है ना, ये फेसबुक पेज है, इसको भी आप फॉलो कर लेना, ठीक है। फिलहाल तो हम बात करें यहाँ पे देखिए एयरपोर्ट की नई वैकेंसीज के लिए कैसे अप्लाई करना है, क्या क्या एलिजिबिलिटी मांगी गई है। तो यहाँ पे आपको बता दूं, इस बार वैकेंसी जो है ना वो काफी टाइप की आउट हुई है। या इसी के साथ साथ ना मैं इसी वीडियो में आपको एक और नोटिफिकेशन बताने वाली हूँ जो बिल्कुल नया नोटिफिकेशन आया है टीसीएस की तरफ से, जहाँ पे प्राइवेट वैकेंसी है, वर्क फ्रॉम होम ऑफिस दोनों की है। एयरपोर्ट की पहले बात करेंगे, उसके बाद मैं आपको टीसीएस की वैकेंसीज भी इसी वीडियो में नई वाली बताने वाली हूँ, ठीक है। पहला नोटिफिकेशन आप यहाँ पे देख पा रहे हैं एयर इंडिया की तरफ से बिल्कुल नया नोटिफिकेशन जो कि आज ही रिलीज हुआ है, इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई यहाँ पे शुरू हो चुका है, ठीक है। एग्जाम आपका कोई नहीं है, डायरेक्टली आपकी यहाँ पे सिलेक्शन एंड ज्वाइनिंग होने वाली है, ठीक है।
ऑल मेल फीमेल यहाँ इन्वाइटेड है, अप्लाई कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में क्लियर किया। वैकेंसी के बारे में बात करें, यहाँ पे काफी टाइप की है। सबसे पहले जो पोस्ट है कस्टमर सर्विसेज एग्जीक्यूटिव की आउट हुई है, जहाँ पे 25,980 आपकी पर मंथ सैलरी है। नेक्स्ट पोजीशन है जूनियर कस्टमर सर्विसेज एग्जीक्यूटिव की है, जिसपे आपकी 23,640 सैलरी है। उसके बाद देखिए रैंप सर्विस एग्जीक्यूटिव की है, 25,980 सैलरी है। Utility agent cum ramp driver की वैकेंसी है, इसके लिए आपकी 23,640 पर मंथ सैलरी है। हैंडीमैन में फीमेल की अलग है, मेल की अलग है, जिसके लिए आपकी जो सैलरी है वो 21,330 आपकी यहाँ पे पर मंथ सैलरी रहने वाली है। इसके अलावा भी 3 से 4 टाइप की वैकेंसीज यहाँ पे एयर इंडिया ने आउट की है, मेल और फीमेल दोनों की, उसके लिए भी आप अप्लाई यहाँ कर पाएंगे। मैं आपको नोटिफिकेशन के साथ इन्होंने फॉर्म दिया है, उसी को भर के आपको अप्लाई करना है। आपको दिखा देती हूँ कैसे फ्रेशर पे ज़्यादा इस पर फोकस किया गया। नेक्स्ट यहाँ पे सबसे पहले एलिजिबिलिटी के बारे में बात करें तो यहाँ पे 10th, 12th, ग्रेजुएट, आईटीआई, डिप्लोमा वालों की वैकेंसी है, जिनकी एज मिनिमम 18, मैक्सिमम किसी पोस्ट के लिए 33 है, किसी पोस्ट के लिए मैक्सिमम 48 भी है, 52 तक भी आप अप्लाई कर सकते हैं, वो अलग अलग पोस्ट वाइज है, ठीक है। सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में यहाँ पे बात करें, आप किसी भी पोजीशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं, मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया आपको यहाँ पे किसी तरीके का कोई एग्जाम नहीं देना है, ठीक है। तो डायरेक्ट आपको यहाँ पे बुलाया गया है इंटरव्यू वेन्यू पे। वेन्यू इन्होंने सीधा नोटिफिकेशन में मेंशन कर दिया है अलग अलग लोकेशन वाइज, ठीक है। आपको वहां पे सीधा इंटरव्यू पे जाना है। इंटरव्यू पे क्या क्या लेके जाना है वो आपको ध्यान से समझ लेना है। मैं आपको बताती हूँ आगे क्या क्या किस तरीके से आपको लेके जाना है। तो हाउ टू अप्लाई सेक्शन भी इन्होंने वहां पे लिखा होगा, डिमांड ड्राफ्ट कौन सी कैटेगरी को किस तरीके से कितने रुपीस का यहाँ पे बनाना होगा, वो आप इनकी साइट पे भी चेक कर पाएंगे। इनके जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है उस पर भी आप चेक कर पाएंगे। अब अप्लाई कैसे करना है वो भी आप पहले ध्यान से समझ लीजिएगा। यहाँ पे देखिए लास्ट में आपको मिल जाता है, जो भी कैंडिडेट एलिजिबिलिटी को फुलफिल करते हैं उनको सीधा यहाँ वॉक इन इंटरव्यू पे पहुंचना है। यहाँ पे डॉक्यूमेंट देखिए उन्होंने यहाँ पे मेंशन भी किए हुए हैं क्या क्या आपको चाहिए, आपको क्वालिफिकेशन से रिलेटेड अपने डॉक्यूमेंट्स चाहिए, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये नोटिफिकेशन पीडीएफ है, इसी के साथ इन्होंने दिया है एप्लीकेशन फॉर्म में आपको ओपन करके दिखा देती हूँ ताकि कोई बाद में प्रॉब्लम आपको फेस ना करनी पड़े। सेकंड आपको लिंक मिल जाता है एप्लीकेशन फॉर्म का, आप चाहे फर्स्ट लिंक पे क्लिक करो, आप चाहे सेकंड पे क्लिक करो, सेम ही पीडीएफ आपके सामने ओपन होगी। इस तरीके से पीडीएफ के साथ ये फॉर्म इन्होंने दिया हुआ है। आपको क्या करना है, अपनी लेटेस्ट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ को यहाँ पे पेस्ट कर देना है, ठीक है। इस, उसके बाद आपको अपना फुल नेम यहाँ लिखना है ब्लॉक लेटर्स में। अगर आपका सिंगल नेम है तो आपको फर्स्ट ही रहने देना है, अगर आपका डबल नेम है, फर्स्ट है, मिडल है या फर्स्ट है और सर नेम है वो आपको लिखना है। Father name, date of birth लिखना है, आपका place and state of birth आपको यहाँ पे लिखना होगा, ठीक है।
नेक्स्ट यहाँ पे कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस लिखना है, पिन कोड लिखना है अपना एरिया पिन कोड। काफी सारे कैंडिडेट है जिनको नहीं पता होता पिन कोड क्या है, तो पिन कोड आपका एरिया पिन कोड होता है। आप गूगल पे लिखेंगे अपनी लोकेशन, साथ में पिन कोड लिखना, आपको पहले नंबर पे मिल जाएगा। यहाँ पे अपनी स्टेट लिख देना, ठीक है। अगर आपके पास कोई रेजिडेंस में आपका टेलीफोन नंबर लैंडलाइन है तो वो लिखना है, अगर नहीं आप ब्लैंक छोड़ देना। तो आपको मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी, ये दोनों चीज़ें इंपॉर्टेंट है, मैंडेटरी लिखा हुआ सीधा ईमेल आईडी और आपको मोबाइल नंबर डेफिनेटली यहाँ लिखना है, क्योंकि अगर उन्होंने आपके साथ कनेक्ट करना है तो आपकी डिटेल्स उनके पास होनी चाहिए, जो कि आपका मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, ठीक है। मैरिटल स्टेटस आपको यहाँ लिखना है, जो भी आपका मैरिटल स्टेटस है, यहाँ पे पांच ऑप्शन आपको देखने को मिल जाती है। नेशनैलिटी की ऑप्शन आपको एट्थ यहाँ पे मिल जाती है। नेशनैलिटी में आपने यहाँ पे इंडियन लिखना है, आप कौन से रिलीजन से है वो लिखना है, मदर टंग आपको यहाँ लिखना है, पैन नंबर, आधार कार्ड नंबर अगर आपके पास है आप लिखिए, अगर नहीं भी है अप्लाई कर देना, क्योंकि आगे जो भी जॉब ओपनिंग आ रही है वहाँ पे ये चीज़ें मैंडेटरी होती जा रही है, ठीक है। अगर अभी के लिए नहीं है आप इसको ब्लैंक छोड़ देना, बट अगर नहीं है अप्लाई जरूर से कर देना, आपको काम आएगा आगे काफ़ी जगह पे। उसके बाद लास्ट में आपको यहाँ चले जाना है, सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे फिल कर देनी है, अपनी क्वालिफिकेशन टेंथ ट्वेल्थ जो भी आप पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं उससे रिलेटेड आपको सारी डिटेल्स यहाँ फिल करनी है, कब कहाँ से पास आउट की है। लास्ट में यहाँ पे आपको अपनी लैंग्वेज लिखनी है, आपको अपनी लोकल लैंग्वेज कितनी आती है वो लिखना है, हिंदी कितनी आती है, इंग्लिश कितनी आती है, उसकी यहाँ पे बेसिकली आपको रेटिंग देनी है। यहाँ पे मतलब आप रीडिंग के कितने स्किल्स है आप में, स्पीकिंग की, राइटिंग के, उसके बाद रिमार्क्स में आपको लिखना है, सिग्नेचर करने हैं और इसके साथ आपको अपने डॉक्यूमेंट साथ में लेके जाने हैं इंटरव्यू पे, इस फॉर्म के साथ ही लेके जाने हैं वेन्यू पे, ठीक है। उसी के बेसिस पे सिलेक्शन एंड ज्वाइनिंग है। सेकंड नोटिफिकेशन आ चुका है हमारा टीसीएस की तरफ से। मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था ना, दो नोटिफिकेशन हम कवर करेंगे। टीसीएस का ये जो नोटिफिकेशन है ना, जहाँ पे मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं, ऑनलाइन ही अप्लाई करना है, इसमें कोई फी आपको पे नहीं करनी है, फुल टाइम परमानेंट आपकी जॉब है। नंबर ऑफ वैकेंसीज यहाँ पे डिस्क्राइब नहीं है, अनलिमिटेड आप यहाँ अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। एज इसके लिए आपकी मिनिमम 18 मैक्सिमम 42 है, आप यहाँ पर एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट में आपको यहाँ पे रिक्वायर्ड लिंक के ऊपर ना ये वीडियो मिल जाएगी स्टेप बाय स्टेप अप्लाई की। ये वो वीडियो है, इस वीडियो में मैंने आपको सारी चीज़ें डिटेल में समझाई है, जैसे कि वैकेंसी कौन सी है, क्या एलिजिबिलिटी मांगी है, टाइप ऑफ जॉब, सैलरी कितनी मिलने वाली है, कैसे आपको स्टेप बाय स्टेप अप्लाई करना है। इस वीडियो में आपको मैंने स्टेप बाय स्टेप समझाया है टीसीएस के लिए अप्लाई करने का। लास्ट में इधर ही आपको लिंक मिल जाएंगे, पहला अप्लाई का, सेकंड आपको लेटेस्ट जो इसके अलावा वैकेंसी आई है आप उसको चेक करके अप्लाई कर सकते हैं। अब टीसीएस के लिए ये आपको वीडियो मिल जाती है जो मैंने आपको बताया है। इस वीडियो में आपको हर सारी चीज़ें डिटेल में समझा दी है, डिपार्टमेंट के बारे में, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पे क्या रहने वाली है, ठीक है, सिलेक्शन कैसे होनी है, पैकेज आपको कितना मिल रहा है, ठीक है, सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में समझाई है, उसको चेक कर लेना। तो देखिए मैंने वीडियो में डिस्क्रिप्शन में आपको ना जो लिंक दिया है, पहला एयरपोर्ट का दिया है, सेकंड टीसीएस का, आप जिसके लिए भी एलिजिबल है जाके आप अप्लाई कीजिएगा। हमारी जो ऑफिशियल साइट है इसको सीधा गूगल पे टाइप कर लेना, आपको पहले नंबर पे साइट मिल जाएगी। जितनी भी लेटेस्ट इसके अलावा वैकेंसी आई है आप उसको यहीं से सिंगल क्लिक करके उन वैकेंसी के लिए आप यहाँ पे चेक करके अप्लाई कर सकते हैं। बाकी आपके कोई भी क्वेरी है किसी भी नोटिफिकेशन के रिगार्डिंग आपने कमेंट जरूर करना है, हमारी टीम बैठी है, डेफिनेटली आपको हेल्प मिलेगी। आपको किसी भी नोटिफिकेशन के रिगार्डिंग कुछ हेल्प चाहिए होती है आप कमेंट जरूर किया कीजिए, तभी हमें पता चलेगा आपको किसी नोटिफिकेशन के रिगार्डिंग कुछ प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है। तो कमेंट जरूर करना, हमारी टीम आपको डेफिनेटली रिप्लाई करेगी। थोड़ा सा पेशेंस रखना, वेट कर लेना। चलिए आज के लिए इतना ही, अब हम नेक्स्ट अपडेट में मिलेंगे नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thanks for watching.